मेरे दोस्तों, आज हम आप लोग को vilopan vidhi se samikaran को हल करना सिखाएंगे, जो कि यहाँ पर दो समीकरण दिया हुआ है और ये दो समीकरण के माध्यम से हम लोग vilopan vidhi से हल करना सीखेंगे। तो आइए सबसे पहले vilopan vidhi का कुछ नियम होता है, उस नियम को सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं। यदि vilopan vidhi का नियम पहले से अगर पता नहीं होगा तो हम उस प्रश्न को हल नहीं कर पाएंगे सही से, ठीक है। तो यहाँ देखेंगे कि two x plus three y equal क्या है, एट है, और यहाँ क्या है, एक्स प्लस टू वाई बराबर टू दिया हुआ है। यहाँ हम देख रहे हैं x के पहले क्या है, यहाँ टू है, और यहाँ x के पहले कुछ नहीं है, इसका मतलब यहाँ पर क्या है, एक छुपा हुआ है, ठीक है। अब आइए कि vilopan vidhi से हमको हल करने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ता है, या न तो हमें x digit को काट लेना रहता है या नहीं तो y digit को काट लेना रहता है, ठीक है। X digit को काटेंगे तो इसमें क्या होगा कि x digit दोनों सेम हो जाना चाहिए। अगर y digit को अगर हम काटना चाहेंगे तो y digit पूरा पूरा सेम इसमें हो जाना चाहिए। इसका कहने का अर्थ ये हुआ कि यहाँ तीन है तो यहाँ पर तीन हो जाना चाहिए, यहाँ अगर चार है तो यहाँ अगर दो है तो यहाँ पर भी दो होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा हम क्या करेंगे कि दोनों हमको x digit को काटने के लिए ये दोनों सेम हो जाना चाहिए, या y को काटने के लिए y दोनों हमारा सेम हो जाना चाहिए। तो आइए हम देखते हैं कि x digit को काटना एकदम सबसे आसान होता है और इसको मिलाना क्या करना रहता है कि समीकरण एक में हम देखेंगे x से पहले क्या है, दो है, तो समीकरण टू में उतना से हम गुना कर लेंगे, ठीक है। और समीकरण टू में देखेंगे कि x से पहले क्या है, तो एक है, तो ये समीकरण हम वन में गुना कर लेंगे। अब ऐसे गुना करने के बाद यहाँ पर हम लिखेंगे, लिखेंगे क्या, समीकरण एक गुने एक और दो गुने दो से गुना करने पर, ठीक है। यहाँ हम लिख लिए, क्या लिख लिए कि इतना इतना से गुना करने पर। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, गुना करते हैं। अब दो में एक से गुना करेंगे क्या होगा, टू, और x का x से रहेगा, फिर जोड़ थ्री में वन से गुना करेंगे थ्री और y को y रहेगा, और एट में एक से गुना करेंगे एट होगा, ठीक है। अब इसके बाद फिर क्या करेंगे, यहाँ एक में दो से गुना करेंगे दो और यहाँ x का x हो जाएगा, फिर प्लस दो है और दो में गुना करेंगे चार हो जाएगा, y का y रहेगा और दो दूना क्या होगा, चार होगा। अब इसे क्या करना है, यहाँ पर तो आ गया, अब यहाँ पर हमको काटना है, तो काटने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, काटने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको घटाना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, घटाने पर, ठीक है। तो घटाने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको, यहाँ पर चिन्ह चेंज करना पड़ेगा। तो देखिए टू एक्स है, टू एक्स से पहले कोई चिन्ह नहीं है, इसका मतलब वहां पर प्लस का चिन्ह है, जिसके पीछे कोई चिन्ह नहीं रहेगा इसका मतलब प्लस का चिन्ह रहेगा। तो जहां प्लस का चिन्ह रहेगा तो वहां माइनस का चिन्ह हमको कर लेना है, जहां प्लस का रहेगा वहां माइनस का कर लेना है, जहां प्लस का रहेगा वहां हमको माइनस का हमको कर लेना है। अब इतना जब हो गया तो क्या करेंगे हम, x से x वाला इसको काट लेंगे।
अब यहाँ घटाना पड़ेगा, थ्री वाई में से माइनस चार वाई घटेगा तो क्या हो जाएगा, माइनस एक वाई हो जाएगा, तो एक को लिखा नहीं जाता है, सीधा वाई हो जाएगा माइनस, और बराबर आठ में से चार घटेगा क्या होगा, तो आठ होगा। तो इस तरह से y बराबर इसीलिए क्या हो जाएगा, माइनस आठ हो गया। तो हमको y का वैल्यू कितना निकल गया, तो हमको यहाँ पर माइनस, सॉरी यहाँ होता चार, यहाँ पर भी होता चार, ठीक है, घटाने के बाद हमको क्या होगा, यहाँ पर चार होगा। तो इस तरह से क्या हो गया, हमको यहाँ पर चार आ गया। अब क्या करना है, y का वैल्यू निकल गया। अब हमको x का जब मान निकालना है तो x का मान निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, किसी भी समीकरण में y का मान रख देंगे, जिससे हमको क्या होगा, x का मान निकल जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या कर लेते हैं, समीकरण एक में ही मान रख देते हैं। तो लिखेंगे क्या, समीकरण, समीकरण दोस्तों यहाँ घटाने के बाद चार होता है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर चार हो गया, ये माइनस चार हो गया। समीकरण एक में y का मान, y का मान रखने पर, ठीक है, y का मान रखने पर, तो समीकरण एक है, समीकरण एक यहाँ हमको दिया हुआ है क्या, two x plus three y बराबर आठ, इस तरह से हमको दिया हुआ है। अब क्या करेंगे, हम यहाँ लिखते हैं टू एक्स और प्लस थ्री गुने y का मान कितना है, तो माइनस चार है, बराबर हो गया आठ। अब लिखेंगे टू एक्स, अब इसके अब प्लस माइनस यहाँ माइनस हो जाएगा, तीन चौक क्या हो गया बारह, बराबर क्या होगा आठ। अब फिर यहाँ पर हम क्या करेंगे, टू एक्स लिखेंगे, अब बराबर आठ, बराबर के बाएं साइड क्या है माइनस बारह है, दाएं साइड आएगा क्या होगा प्लस बारह। तो टू एक्स बराबर क्या लिखेंगे, इसको हम जोड़ करेंगे तो बीस हो जाएगा। तो इस तरह से x बराबर हम क्या लिखेंगे यहाँ पर बीस और बट्टा में ये टू काटेंगे तो दस हो जाएगा। x बराबर क्या हो गया दस हो गया। तो इसीलिए हम यहाँ पर देखेंगे क्या y बराबर आ गया माइनस चार और x बराबर क्या आ गया दस आ गया। तो इस तरह से दोस्तों इसका क्या हो गया तो आंसर हो गया। तो दोस्तों आप लोग को अगर video अच्छा लग गया है तो एक लाइक कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि 10th class से जुड़ी जो भी अपडेट video आता रहेगा वो सारा के सारा आपके पास पहले पहुंचता रहेगा।